नेक्स्ट क्वेश्चन 2019 का सवाल है। Question says for a transparent medium relative permeability and permittivity mu and epsilon दोनों का relative value are 1 and 1.44 respectively. सवाल है velocity of light in this medium would be. Now बहुत ही सिंपल सवाल है। अगेन इसका, इस चीज़ को मैं अपनी क्लासेस में चार बार चार अलग अलग चीज़ों में इसको हम पढ़ते हैं। जब रे ऑप्टिक्स की शुरुआत होती है, इलेक्ट्रोस्टैटिक की शुरुआत होती है, एमईसी की शुरुआत होती है, या फिर ई एम ई एम वेव जब करते हैं तो चार बार ये सेम चीज़ बताता हूँ, इसको ध्यान देना। मैं आपको बेसिक्स यहाँ पे थोड़े से क्लियर करता हूँ। हम कहते हैं स्पीड ऑफ लाइट जो है उसको हम लिखते हैं म्यू नॉट एप्सिलॉन नॉट का one by mu naught epsilon naught का अंडर रूट, ये आपको स्पीड ऑफ लाइट देता है, ठीक है। ये आपका है वैक्यूम में या फिर एयर में। अब अगर किसी मीडियम में हम वेलोसिटी देख रहे हैं तो वो हो जाएगा अपना under root of mu naught mu R epsilon naught epsilon naught R. ये म्यू नॉट और एप्सिलॉन नॉट तो आपकी एब्सोल्यूट वैल्यू है और म्यू आर और एप्सिलॉन नॉट आर ये आपकी रिलेटिव वैल्यू है। इसका मतलब ये है कि इसको आप लिख सकते हैं म्यू नॉट और एप्सिलॉन नॉट को कंबाइन करके आप C divided by mu R और एप्सिलॉन नॉट आर ऐसे लिख सकते हैं। और ये हमें पता है किसी भी मीडियम में जो आपकी वेलोसिटी होती है, तो अगर आपकी लाइट है वो एक मीडियम से मान लो एयर से आ, किसी मीडियम में जा रही है तो यहाँ वेलोसिटी आप सी बाय एन लिखते हैं, जो कि एन आपका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है। तो इसके बेसिस पे हम कह सकते हैं कि आपके रिफ्रैक्टिव यानी कि इसको आप सी बाय एन लिख रहे हैं, विच इम्प्लाइज एन हो जाएगा आपका will be equal to under root mu R epsilon R, ठीक है। ये आपका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हो जाएगा किसी भी मीडियम का। बस यहाँ अपने को वैल्यू दे रखी है, आपका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स डायरेक्टली आ जाएगा। म्यू आर अपने को दिया है 1.44 मल्टीप्लाइड बाय 1, इसका मतलब ये हो गया कि अंडर रूट ऑफ 1.44, इसका अंडर रूट आएगा आपका 1.2, तो आपका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हो जाएगा 1.2। और अगर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.2 हो गया तो उसके बेसिस पे हम कह सकते हैं कि आपकी वेलोसिटी जो हो जाएगी इन दैट मीडियम वो सी बाई एन होएगी, यानी कि हो गया 3 into ten to the power eight divided by 1.2। तो इसको जब हम इसको डिवाइड करेंगे 1.2 से तो अपनी जो वैल्यू है वो आ जाएगी, this will be equal to 2.5 into ten to the power eight, ठीक है। सो बेस्ड ऑन दिस हम कह सकते हैं कि option number A 2.5 into ten to the power eight metre per second would be the right answer.